आज की रेसिपी है बिल्कुल खस्ती और नरम kachori. तो फ्रेंड्स, वीडियो को स्किप ना करें, वीडियो के अंत तक हमारे साथ बने रहें। आज हम लेके आए हैं बिल्कुल उड़द की दाल की मशहूर kachori, जो आपको बनारस के साथ साथ कई अन्य जगहों पर भी बहुत फेमस है। तो आइए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं कचौरियाँ। 500 ग्राम गेहूं के आटे में तीन बड़े टीस्पून refined oil या फिर देसी घी, आप जो भी खाना पसंद करते हैं उसको अच्छे से मिक्स करें। फ्रेंड्स, आपको बहुत अच्छे से मिक्स करना है, बिल्कुल भी जल्दबाजी नहीं करना है। थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके बिल्कुल परफेक्ट हमें आटे का डो लगाना है। आप जितना अच्छा आटे को मसल करके डो लगाएंगे उतनी अच्छी आपकी खस्ती कचौरियाँ बन करके रेडी होंगी। अब आप देख सकते हैं बिल्कुल फाइनली हमने अच्छे से डो रेडी कर लिया है। अब इस डो को करीब 10 से 15 मिनट तक ढक करके साइड हटा देंगे। 500 ग्राम उड़द के छिलके वाली दाल लिया है फ्रेंड्स, इसको रात में भिगो दिया था और सुबह इसका छिलका उतार के बिल्कुल ईजिली मिक्सी में इसको पीस लिया है। बाकी प्रोसेस मैंने स्किप कर दिया है ताकि वीडियो लंबी ना हो। अब देखिए फाइनली हमने इसको पीस लिया है। अब इसमें क्या Ingredients मिलाना है मैं आपको वो बताती हूँ। यहाँ 8 से 10 हमने हरी मिर्ची लिया है, 25 ग्राम लहसुन की कलियाँ, 3 इंच अदरक का टुकड़ा, 1 टीस्पून जीरा और आधा टीस्पून हींग। हींग बहुत मस्त है फ्रेंड्स। थोड़ा सा पानी डाल के इन सभी को ग्राइंड कर लें। फिर कढ़ाई में 2 टीस्पून मस्टर्ड ऑयल डालें, अदरक लहसुन मिर्ची का पेस्ट डालें और 1 मिनट तक भून लें। 1 मिनट से ज़्यादा नहीं भूनना है फ्रेंड्स। इधर हमने दाल वाला जो मिक्सचर रेडी किया था इसको डाल दें। स्वाद अनुसार नमक जाएगा। अब इन सभी को मिक्स करके 5 मिनट तक बिल्कुल लो फ्लेम पर आपको भूनना है। अब इसमें थोड़ा सा हम ऐड करने वाले हैं कस्तूरी मेथी, जो कि टेस्ट के साथ साथ बहुत बढ़िया फ्लेवर भी देता है। इन सभी को मिक्स करें। अब बाउल में निकाल करके बिल्कुल ठंडा कर लें। हमने बाउल में निकाल लिया है फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं। अब चलते हैं फाइनली इसको फुलफिल करने। आटे की छोटी सी लोई तोड़ें, हाथों पर राउंड राउंड कर लें, थोड़ा सा इसको चपटा कर दें, आटे का पैथन लगाएं, फिर से इसको कटोरी नुमा शेप में राउंड राउंड कर लें। अब हमने इसमें मसालों को रेडी करना है kachori के। ये देखिए फ्रेंड्स, सबसे कलाकारी का बात यही है कि आपको इसको कैसे भरना है, क्योंकि ये मैक्सिमम लोगों की जब तेल में पूरी जाती है तो ये फूट जाती है। पर यकीन मानिए इस तरीके से भरेंगे तो कभी भी आपकी पूरी फूटेगी नहीं, उसमें तेल बिल्कुल भी नहीं जाएगा। ये देखिए बिल्कुल राउंड राउंड करके हमने चपटा कर दिया, फिर से आटे का पैथन लगाया और गोल गोल घुमा दिया। ये भरना बहुत ईजी है अगर आपको भरना आता है तो। आइए इसको बेल लेते हैं। आपको बहुत पतला नहीं बेलना है फ्रेंड्स, नहीं तो ये पूरी फूट जाएगी। ये देखिए बिल्कुल परफेक्ट शेप में हमने बेल लिया है, आपको भी ऐसे ही बेलना है। अब वन बाय वन करके हम सारी कचौरियों को इस तरह रेडी कर लेंगे और फिर उसके बाद चलेंगे इसको फ्राई करने। ये देखिए हमने सारे कचौरियों को इस तरह रेडी कर लेना है। आइए अब मैं आपको फ्राई करके दिखाती हूँ। एक बार में आप 2, 4, 6 जितनी मन चाहे उतनी कचौरियाँ को फ्राई करिए, पर वो डिपेंड करता है आपकी कढ़ाई के ऊपर। ये देखिए फ्रेंड्स, बिल्कुल हमारे पूड़ियों में क्रैकर आ चुके हैं। मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखिए दूसरी वाली भी kachori मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, इसमें भी बिल्कुल क्रैकर आ चुके हैं। It's mean कि हमारी कचौरियाँ बिल्कुल परफेक्ट बन करके रेडी हैं। अब हल्का से इसको और गोल्डन ब्राउनिश करेंगे और इन सभी गर्मा गर्म कचौरियों को निकाल कर सर्व करेंगे। आइए फ्रेंड्स, इन सभी को निकाल लेते हैं। गर्मा गर्म कचौरियों को किसी भी रसीली सब्जी के साथ रिप्रेजेंट करें, पर मेरी मानिए फ्रेंड तो सूरन की सब्जी सुपर टेस्टी लगती है। वो आपकी चॉइस है, आप जिसके साथ चाहें उसके साथ सर्व कर सकते हैं। हमेशा की तरह अगर चैनल पर नए हैं तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करना ना भूलें।